Candidate should possess degree relevant discipline का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Candidate should possess degree का मतलब होता है कि कैंडिडेट के पास डिग्री होनी चाहिए और रेलेवेंट डिसिप्लिन मतलब कि उसी से संबंधित जो है वो विषय में या उससे संबंधित जो है वो डिसिप्लिन में। यानी कि मान लीजिए आप कोई इंजीनियर की नौकरी करना चाहते हैं तो इंजीनियरिंग में आपके पास डिग्री होनी चाहिए। अगर आप अकाउंट्स की कोई जॉब करना चाहते हैं तो आपके पास अकाउंट्स की डिग्री होनी चाहिए और अगर आप मार्केटिंग या सेल्स में कोई जॉब करना चाहते हैं तो मार्केटिंग या सेल्स की आपके पास कोई डिग्री होनी चाहिए। ये इसमें कहा गया है कि कैंडिडेट के पास डिग्री होनी चाहिए और वो रेलेवेंट डिसिप्लिन में होनी चाहिए, यानी कि जिससे संबंधित ये नौकरी है उसी से संबंधित वो डिग्री भी होनी चाहिए। यानी कि जैसे आप ये कहें कि उम्मीदवारों के पास संबंधित विषय में डिग्री होनी चाहिए तो आप कहेंगे candidate should possess a degree in the relevant discipline. Candidate should possess a degree in the relevant discipline. या अगर आप ये कहना चाहें कि पद पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों के पास संबंधित क्षेत्र में डिग्री होनी चाहिए तो आप कहेंगे to apply for the position candidate should have a degree in the relevant field. To apply for the position candidate should have a degree in the relevant field.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।